आप दीख रहे हैं JX News 36 मा के मिर्तिव प्रमार पत्र के लिए बेटे दो महां से सचीव के चक्कर काट रहा है दरसल मामला गरियाबन जिले की मेन पूर विकास खंका है जो अपने मा के मिर्तिव प्रमार पत्र बनाने के लिए दो महने से सचीव पंचायत का चक्कर काट रहा है फिर भी अभी तक मिर्तिव प्रमार पत्र नहीं बना है जबकि मिर्तिव के 21 दिन बाद सचीव को मिर्तिव प्रमार पत्र बना के दिया जाता है लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है यहां मामला कराम पंचास सरई पानी का है जो कि बेते अपने मां की मिर्तिव प्रमार पत्र के लिए दो महने से भटक रहा है एवं पंचास सचीव पंचास सनदारत रहते हैं जब हेमलाल ने साथ दौर सचीव को इस संबन में फोन करने पर पंचास का क्या हाल होगा लेकिन सोचने वाली बात यहां है कि इस संबन में सरपंच वा उप सरपंच को भी जानकारी है फिर भी किसी जनप्रतिनीधी का पंचास की ओर ध्यान नहीं जिसके कारण आम जनताओं का पंचास के कारे से परिसान है स्वरगी बाला बाई पत्ति आनंद राम है, जिसका दो महने पहले मृत्यू हो गई, जिसका मृत्यू प्रमार पत्र आज प्रियंत नहीं बना है, जिसके कारण तेंदू पत्ता संग्रहण का बीमा नहीं मिल पाया है, जो कि प्रमार पत्र मिल जाये तो बीमा मिल सके, जिससे स्वरगी बाला भाई के मरदन कमपिल से फोन के माध्यान से बात किया तो साथी साली कुर्ण बंद बताया गया आप देख रहे हैं एस यू एन 24 न्यू 36 गर्ड का नाम है आपका जेमना निसाद ग्राम सरई पानी का हूँ वार नंबर चार क्या समझ से आपको माह का मिरित्यु प्रमापत्रत सच्चिव के पास दो तीन बार जा चुका हूँ अभी तरके सच्चिव मेरे है। किस इन डार को आज करके घुमा रहा है। कितने मैने से गुमा रहा है? दो महा हो गया. मलताक के क्या नाम है? बालो भाई कि सेप्टिक मकान नहीं गया सेलंडर को नहीं बिजली का सुईदा मिला है चीक हाँ